नमस्कार दोस्तों हम लोग हॉस्टल वर्डन पर रिक्षा के लिए बाल मनविज्ञान का ये जो वीडियो सीरीज है वो देख रहे थे जिसमें सिक्षा और मनविज्ञान ये दो टॉपिक हमारा कंप्लीट हो चुका है आज के इस वीडियो में स्रिजनात्मक्ता को पढ़ने जो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा चली इसके अलावा हमारे एप में आपको ये जो हॉस्टल वर्डन का टेस्ट स्रिज है वो देखने को मिल जाएगा 149 रुपिज इसका रिष्ट्रेशन चार्ज रखा गया है पैमेंट करके वहाँ पर आप लोग इसको देखेंगे कि creativity क्या है इसको कैसे कैसे परिभासित किया गया है इसके कौन-कौन से और जो भी से स्थाएं वो सबको देखेंगे और फिर इसके बाद यहाँ पर बहुं सारा question है यह सभी question को हम लोग प्रक्टिस करेंगे यह आपका UP trade, CG trade, C trade या फिर जो CG व्यापम द्वार प्रक्टिस नहीं करेंगे, तब तक हर एक topic अधूरा रहता है, खास करके हम पर बाल में भी ज्यान क्योंकि यहाँ पर question कैसे पूछा जा रहा है, उसको कैसे हमको हल करना है, मतलब कैसे उसका answer ढूणना है, वो हमको question सही पता चलता है, जब तक question practice नहीं करेंगे, theory पढ़ ल लिए इप ओल, Torrens को क्या बोलता है, स्रीजनात्मक्ता के जनक बोलता है, मतलब कि फादर अफ creativity बोलता है, स्रीजनात्मक्ता का संबंध मुख्यूरूप से मौलिक्ता या नमिंता से होता है, इसलिए स्रीजनात्मक्ता को विविद सोंच की और धार्ना से संबंधित माना जाता है, विविद सोंच की अधार्ना, मतलब कि divergent thinking, किसी problem का solution आप कितने तरीके से ढूंड सकते हैं, कितने तरीके से उसके बारे में आप सोंच सकते हैं, उससे इसको यहाँ पर बोला जा रहा है, विविद सोंच की अधार्ना, मतलब कि divergent thinking, ठीक, आगे और भी यह चीज होने होता है, जिसको अलग-अलग भाग में उसको तोड़ा जा सकता है, अलग-अलग भाग में उसको अलग-अलग parts किया जा सकता है, और फिर उसको बच्चों को दुबारा दिया जाता है, कि बच्चे उसमें अपना creativity लगा करके, उसको फिर से जोड़ करके, जो खिलाउन करके वहाँ पर जमाया जाए ऐसा टाइब से यह बहुत सरे खिलाओने होते हैं मार्केटिम जिसके मात्यम से बच्चों के आवसयक गुड है तो नविन विचार का स्रिजन उत्पादन मौलिक चिंत यह सभी स्रिजन आत्मक्ता का आवसयक गुड के रुप में हमको देखने मिलता है कि चलिए अब इसके बाद देखे स्रिजन सिलता मतलब कि creativity स्रिजन सिलतावाद अधिगम करता मतलब कि जो लर्नर अधिगम करता मतलब कि लर्नर को बोलता है जो सीखने वाले जिसे कि जो भी लर्नर करते हैं सीखते हैं उसी को अधिगम करता बोलते हैं तो स्रिजन सिलतावाद अधिगम करता को मतलब कि लर्नर को सीखने में अधिक प्रदान करता है जिससे वह नय नय प्रोग कर सरलता से अधिगम करता है मतलब कि जो divergent think की है किसी भी problem को solution आपको अगर ढूंढ़ना है या फिर किसी भी problem को आपको solve करने के लिए सीखना है तो आपको जितने different तरीके से वहाँ solution उसके दिया जाए different तरीके से आपको सोचने का मौका दिया जाए यह आप ऐसे भी कर सकते हैं वैसे भी हो सकता है उतने ही बहतर तरीके से उन चीजों को आप सीख सकते हैं तो वही चीज को बोला जा रहा है कि अगर learner को मतलब अधिगम करता को अधिक स्वतनतरता दिया जाए सीखने में अधिक स्वतनतरता गर उसको दिया जाए तो दिफेंट तरीके सोचे गा और नयनय प्रियोप करके सरहलता से उस चीज को सीख लेगा ठीक अब देख़ो एक वैग्ज्यानिक है एक विभ्यानिक है, क्रो एंड Convers to I think i कुछ इन्हों ने जो k्रिएटिविटी है उसका एक परिवासा दिया है मतलब स्रिजन सिलता है जो क्रिइटिविटी है उसके बारे में एक परिवास इन्हों ने दिया हुआ है अब यह works हिंदी-إंग्लिस मैंने दोनों लिखा हुआ स्रीजन सेल्ता मौलिक परिणामों को विक्त करने की मानसि excitement सकते हैं तो जो Creativity होता है मौलिक परिणामों को व्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया होता है ये क्रो एंड क्रो ने कहा है ठेक है क्या चीज़ है Creativity is a mental process to express the original outcome Creativity is a mental process to express the original outcome ठेक है ये परिभासा को याद रखेंगे ये एक्जाम में आ चुका है आगे इसका question भी आपको देखने का मिलेगा देखें अब इसके बाद अब सारी चिंतन मतलब कि divergent thinking से सम्मंदित है Out of the box का मतलब आप क्या समझ रहे है Out of the box का मतलब यहाँ पर divergent thinking से है मतलब कि अगर कोई भी problem आपके सामने है उसको आप कितने तरीके से सूँ सकता है मतलब कि कोई बहुं सारा problem ऐसा होता है कि अब जब उसको solve करने के लिए बैठ है अब सिर्फ मैट से का problem नहीं ना किसी भी तरीके से problem हो सकता है तो मान कर्षिचे लिए 57 लोगों का group है 57 लोग कहीं पर घूमने के हैं कुछ सामने में उनका problem आया अब उस problem को solution नहीं मिल पा रहा है मतलब कि उसका थोड़ा थिंकिंग के है डाइवर्जेंट थिंकिंग है कुछ दूसरे तरीके सोंच करके उस problem को solution वहाँ पर ढूंड लेता है या फिर जो भी problem है उससे वह बहार निकल कर ले आता है तो इसी सिसको यहाँ पर बोले जा रहा है कि out of the box जो चिंतन होता है out of the box जो थिंकिंग होता है वो अब सारी चिंतन मतलब कि divergent थिंकिंग से संबंदित होता है ठीक यह बोल जा रहा है अब यहाँ पर देखे एक वग्यानिक है गिलफोर्ड नाम का यह वग्यानिक नाम याद रखेंगे और इसमें कुछ चीजों के बारे में यहाँ पर बतायागा है जिसको हमको याद रखना पड़ेगा देखो यहाँ पर पढ़ो इसको क्या बोलो जा रहा है गिलफोर्ड considered creative thinking is involving divergent thinking मतलब कि गिलफोर्ड ने क्या मतलब क्या consider कि कि जो creative thinking होता है वो divergent thinking में involved होता है मतलब कि हम जो different तरीके सोच सकते हैं यहाँ पर जो था ना अपसारी चिंतन ठीक है अपसारी चिंतन यह जो अपसारी चिंतन होता है मतलब कि जो divergent thinking होता है मतलब कि उसी में involved होता है जो creativity है वो बोले जा रहा है ठीक है मतलब कि ये creativity में जो divergent thinking होता है वो involved होता है वो उसी के अंतरगत नहीत होता है आप ऐसे कह सकते हैं which consists of four elements such as देखो इसमें चार element होते हैं ये जो creative thinking है जिसमें divergent thinking thinking group में हम इसको देख रहे हैं इसमें चार element होते हैं element कौन कौन से है fluency है मतलब की प्रवा है flexibility है मतलब की लचीला पन है या फिर विविद्धता है originality है मतलब की मौ लिखता है और elaboration है मतलब की विस्तारण है अब ये चारों को आप अच्छे से रट लिजिए या फिर किसी भी तरीके से आप इसको याद रख लिजेगों कि बहुँ सारा question है जहां पर हमको ये देखने को मिलेगा इस वैग्यानी का नाम भी याद मतलब की प्रवाह लचीलापन मौलिक्ता और विस्तारण अब इसको याद रखने के लिए आप कुछ कुछ ट्रिक बना लीजे या फिर किसी भी तरीके से इसको आप याद रख लीजे मान कर चले यहां पर इस प्रकार से एक हमारे पास यह इंक का बॉटल है इंक का बॉटल या फिर जो पेंट होता है घर में पेंट होकर करता है उसका बॉटल है इसमें इस प्रकार से पेंट अंदर में है अब यह इस प्रकार से जमीन में गिर जाए इसको मैं आपको याद करने के लिए मैं बता रहा हूँ ना इसका इससे को अगर प्रवाह देखो यहां पर प्रवाहित हो रहा है इस प्रकार से क्या हो रहा है प्रवाह हो रहे है यह प्रवाह लचीलापन मतलब फ्लेक्सिबल यह अगर इंक जितना ही इसमें विस्कोसिटी रहेगा मतलब जितना कम विस्कोसिटी रहेगा जितना ज्यादा लचीलाप यह प्रवाह होगा मतब यह कह सकते हो लचीला पन यहां पर ऐसे लचीला पन ऑरिजनालिटी अगर यह जो यहां पर यह जो पेंट है यह अगर ओर इसनल है क्या चीज़ है यह और इसनल है तो यह जाद इस प्रकार से क्या होगा यह विस्तार होगा ऐसे कह सकते हैं यहां पर सब्सक्राइब यहाँ पर अगर यह जो इंक है या फिर जो पेंट है वो प्रवा हो जाए मतलब कि बह जाए ठीक है अब फ्लेक्सिबल है ऐसे कह सकते हैं फिर फ्लोएंसी मतलब कि इसको प्रवाहित कर दिया जाए बहा दिया जाए तो इसमें क्या होगा यगर जितना ही ज्यादा लचीला पन रहेगा उतना ही ज्यादा क्या होगा यह विस्तार होगा मतलब इसको जैसे भी तरीके से आपको याद रखना होगा याद कर लिजेगा जहां तक मुझे याद है इसी तरीके से मैंने याद किया हुआ है तो मैंने आपको समझा दि ग्राहम वालस तो इनके अनुसार जो creative thinking होता है मतलब कि जो स्रीजनात्मक चिंतन जो होता है मतलब creative thinking जो होता है इसके चरड़ बताये गए हैं इसके चारव चरड़ हमको बताये गए और यह चारव चरड़ बहुत important है ना यह बहुत बार exam में आया हुआ है बहुत important है, हर एक exam में आता है, seated, suggested, हर एक exam में आता है, तो इसको आपको अच्छास करना है, देखो, इसमें चार जो चरण है, कौन-कौन से है, एक तो है उपक्रम, मतलब कि preparation, इसमें थोड़े English में ज़्याद दिहान देंगे न, पहला क्या है, preparation है, incubation है, ठीक है, दूसरे जैसे कि, preparation का मतलब क्या है, जो पहला जो stage होता है, creative thinking का पहला जो stage होता है, वो क्या होता है, preparation होता है, प्रिप्रेशन का मतलब है, identify the problem, यहाँ पर जो भी है, identify the problem, पहला जो process होता है, वो preparation है, दूसरे नमबर पर incubation है, तीसरे नमबर पर illumination है, और चौथे नमबर पर यह इसको समझेल्न बहुत ज़ूर रही हिंगे हम Jetzt कोई भी प्रॉबलम हमको मिला प्रॉबलम हम्कों में यहां महatanा है यह उसको हम्कुर्यां सुंछे पहले problem क्या है उसको identify मतलब कि identify the problem पहला stage है दूसरे stage पर incubation है incubation मतलब कि relax the mind mind को थोड़ सांथ करने है ठीक है एकदम सांथ हो जाने है एकदम ऐसा react नहीं करने करें problem आ गया अचानक से उसमें react करके कुछ कुछ भी तुक्का नहीं मारते हैं फिर कुछ भी उसमें solution हमको नहीं ढूंड लेना है mind को relax कर लेना है मतलब कि यह क्या बोले जा रहे है incubation ठीक incubation तीसरे stage में आता है illumination illumination यह जो होता है यह Eureka moment होता है Eureka moment मतलब कि आपको तूरंद उसका solution नहीं मिल जाएगा आपके life में कुछ प्रॉब्लम है फिर किसी भी तरीके से और जो भी प्रॉब्लम है उसका तूरंद आपको solution वहाँ पर नहीं मिल जाएगा उसका बहतर solution आपको mind जब relax रहेगा तब मिलेगा इसलिए यहाँ पर बोले जा रहे है कि से relax the mind mind आपके जब relax हुआ अब आप कुछ काम कर रहे हैं फिर किसी भी चीज में और कहीं पर हैं कहीं पर कुछ जा रहे हैं नहां रहे हैं बहूं सारे मुमेंट ऐसे होते हैं, जब हमको वो जो problem है, उसको हम solve करते रहते हैं, उससमारा दिमाग में वो जो thought है वो नहीं आता है, बाद में हमेरे दिमाग में आता है, जब हम एकदम relaxed mode में रहते हैं, हैं जब हम नहाने के लिए गया है मतलब इस प्रकार से बात तरह में यहां पर देखेंगे ऐसे निकाल सकते हैं ऐसे ताइप से यह जो यह जो है इसको बोलते हैं illumination मतलब कि जब हमारे दिमाग में कुछ एक यूरेका मॉमेंट आता है जब हमको कुछ आइडिया पता चल जाता है इसलिए यहां पर देख़ए बलब का अब यहां पर पर वहां पर देने का प्रयास कर रहा है छला इस प्रकार से जो ग्राहम वालस है ग्राहम वालस ने जो creative thinking है स्रीजिनात्मक जो चिंतन है उसके चार चिरड़ बताए है preparation है पहले problem को identify करना है यहाँ पर preparation के नाम से जाना जा रहा है incubation है मतलब कि mind को थोड़ा relax करना है इसके बाद illumination है अचानक से प्रबोधन होता है आप सुने होंगे प्रबोधन मतलब कि ज्यान की प्राप्ती हो जाना प्रबोधन मतलब कि illumination यही जिसको बले जा रहे है इस प्रकार उरेका मतलब कि कोई यहाँ पर इसको idea मिल चुका है अब यहाँ पर वरिफिकेशन मतलब कि लास्ट में जो प्रामाडी करा रहा है या फिर वरिफिक जने ये स्टेज रहेगा ठेक है तो इस प्रकार से जो creative thinking है इसके चार स्टेजेज बताए गए है चार चरड बताए गए है ध्यान में रखेंगे चार और चरड को आपको याद रखने है यह दो वैग्ज्यानिक हम लोग उन देखा है कि जो creative thinking होता है उसको चार चरड होते हैं वो चार और चरड को हमको इस प्रकार से बताए गए यह चीज़ हम लोगों यहां पर समझा अब यहां पर देखे creativity को बढ़ाने के लिए कुछ विधियां यहां पर बताया गया है स्री जनात्मक्ता को बढ़ाने के कुछ विधियां के बारे मिए पर हम बात करेंगे जिसमें सबसे इंपर्टेंट यह सुरू के तीन विधियां जिसमें सबसे पहला तो ब्रेंस्ट्रॉमिंग विधि है विचार मनतन विधि ठीक है इंपर्टेंट है याद रखेंगे सुना कि यह क्या चीज है syneck् tạiिक्टिक्स वीधि है। थोड़ा अजीव हो गरीफ है थोड़ा देख करें पढ़ियेगा। तो.सुने करह insects भी इसको दिए थे किसने गार्ड़ान दिय था इसका 6 हैट वूद है डीबुनों ने दिय था फिर यहाँ पर तो यहां पर वही चिसको यहां पर इस प्रकार से लिखा गया है कि जो स्रिजनात्मकता है जो creativity है उसको बढ़ाने की कौन-कौन से विधी है तो यह समस्य समाधान विधी, खेल विधी, सामोहिक चर्चा विधी, यह तो simple-simple method है, कोई दिक्कत नी है, इसको यहां पर विचार स्रावेस विधी मतलब कि जो brainstorming method है, पॉसबान दोय दिया गया है, शिक्स हैट्स विधी, डी बोनर दोय दिया गया है, और सिनेटिक्स विधी, यह गाडन दिया गया है, तो इस प्रकार से यह 6 विधिया है, जिसमें से नीचे के जो 3 विधिया है, किस ने दिया था और कब दिया था, कब दिया था, याद होता है, तब तो ठीक, याद रखेंगे, वह नहीं होता है, तो कोई दिक्कत नहीं, कम से कम उसको नाम याद रखेंगे, ठीक, चलिए, अब इसके बाद देखें, देखें, यहाँ पर यह creativity परिक्षड, मतलब कि creativity test का, कुछ creativity test दिया है, उस परिक्षड को दिया था, इस test को दिया था, और इसके बाद दूसरा यहाँ पर, torrens test of creative thinking, मतलब कि स्रिजनात्मक चिंतन परिक्षड, इसको torrens नाम का वग्यानिक ने दिया था, ठीक, इसका नाम सही पता चल रहा है, torrens test of creativity, torrens test of creativity, किस ने दिया था, torrens ने दिया था, remote associates test, मतलब कि rat, सिधा rat को याद रखें कैसे, दुरस्त संबंध परिक्षड, किस ने दिया था, madnick ने दिया था, ठीक है, madnick या फिर, sarren of madnick कि सुखा सकते हैं, पैसी test of creativity, यह नाम है पैसी, ठीक, वैग्ज्यानिक कही नाम है, बीके पैसी नाम का एक वैग्ज्यानिक है, तो पैसी test of creativity, किस ने दिया था, बीके पासी या फिर पैसी, या फिर पैसी बोलिए, जिन्होंने यह test को दिया था, मतलब creativity test, यहाँ पर यह वाला जो test है, पैसी test of creativity इसने दिया था नाम है वो ही नाम से है यह पेसी यहांआ फिर drawings के नाम से है तो यहां पर टोरींस के नाम से तो तीन नाम तो आपको याद हो जाएंगा इसके बाद यहां पर एक rat है remote associate, remote associates test है रैट है जिसमें यहां पर Richards से उसको आप रिलेट करके याद रख लो, यहाँ पर रेट से और मैडिनिक ऐसे कुछ याद रख लिए इसको, डाइवर्जेंट प्रोड़क्शन टेस्ट अब सारी उत्पाद विधी गिलफोर्ड है, ठेक चलो इस प्रकार से यह है, अब यहाँ पर हम कुछ कोशन देख लेते हैं, कोशन के माद्यम से हमको और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता चलते जाएगा, देखिए, जी वालस के अनुसार स्रीजिनात्मक चिंतन का प्रथम चरड होता है, जो हम लोगों ने स्रीजिनात्मक चिंतन मतले पर क्रेटिव टेस्ट का जो हम लोगों स्टेजिस देखा था, वही उसी के बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो प्रथम चरड क्या होता है, बो है ठीक है प्रिप्रेशन मतलब कि identify the problem जो था ना identify the problem ठीक है यहाँ पर आप इस प्रकार से देख सकते हैं यह पहला क्या था पहला stage कौन सा था प्रिप्रेशन था पहले प्रिप्रेशन फिर उसके बाद incubation फिर illumination फिर verification ठीक है एक्जाम में देखो यह जो question है पूछा गया है कौन से एक्जाम है यूपीटेट के एक्जाम है इसे पूछा गया था तो answer क्या रहेगा डी रहेगा अगला question देखें निम लिखित में से कौन सा समो स्रीजनात्मक्ता के तत्वों के संबंध में सही है ठीक है अब स्र स्रीजनात्मक्ता के जो हम लोगों ने element पढ़ा हुआ है तो उसमें से कौन-कौन सा element यहां पर सामिल है उसको यहां पर हमको बताना है देखो यहां पर प्रवाह दिया है विविधिता दिया है मौलिक्ता दिया है सहकार्यता दिया है सहकार्यता नहीं था तो यह वाला जो answer था क्या नहीं दिया था प्रवाह व्यभार यह भी हम लोग नहीं पढ़े हैं देखो इसको ठीक क्या क्या है प्रवाह है विविधेता है मौलिकता है विस्तारण है यही चार हमारे option में था ठीक है fluency है flexibility है originality है elaboration है ठीक है तो answer क्या हो जाएगा भी हो जाएगा विचार मन्थन विधी brainstorming method के प्रयोग से सिछक बच्चों में निमलिखित में से किसका विकास करता है बताइए बुद्धी के विकास करता है कि अनुभूती के विकास करता है कि स्मृति के विकास करता है या फिर रचनात्मक्ता का विकास करता है तो सही अनसर क्या रहेगा रचनात्मक्ता creativity ठीक है बच्चों के creativity कैसे बढ़ता है किससे बढ़ा जाता है brainstorming विधी हम लोगोंने छै प्रकार की विधियों के बरेम बात किया है ना ध्यान में रखेंगे तो उसमें से सबसे important जो विधी था कौन से था brainstorming विधी brainstorming विधी मतलब विचार मन्थन विधी ठीक है चलो और वी विधी आगे आते जाएगे उसको देखेंगे स्रिजन सिलता की पहचान है तो किसने स्रिजनात्मक चिंतन परिक्षड कर निर्माड किया क्या किर स्रिजनात्मक और चेंट दिया है तो यह टॉरेंस नाम के ग्वैनिक है मतलब यह टॉरेंस टेस्ट आफ क्रेटिविटी ऐसे कुछ एक हम लोग ने देखा था तो रेंस नाम के ग्वैनिक था जिन्हों यहां पर श्रीजनात्मक्चिंतन परिक्षड दिया था देखलो कहा है देखो, एक टोरेंस test of creativity है किस न दिया है, टोरेंस न दिया है तो यह जो स्रिसिनात्मक, स्रिसिनात्मक चिंतन परिक्षठ है किस न दिया है टोरेंस न दिया है, ठीक, option 20 नहीं रहेगा इसके वाद देखो धाराप्रवाहिता, दाराप्रवाहिता, भूलो या फिर जो प्रवाह था ना, धाराप्रवाहिता, विस्तार, मौलिक्ता और लचीलापन, इत्यादी घटक सम्मंदित है, किसे सम्मंदित है, अब सारी चिंद दन से, मतलब कि courageous thinking से, और इसी से सम्मंधित जो भी चीज़े हैं जो ही एलिमेंट थे वह यह चार-पांच एलिमेंट हम लोगों ने देखा था ठीक है धारा प्रवाहिता मैंने प्रवाह बताया था आपको जो ऐसे कुछ बताया था न कि वह जो इंक के जो बॉटल है यह फिर जो पेंट के जो बॉ जितना लचीला पन रहेगा जितना विवीधिता रहेगा ऐसे मैंने कुछ समझाया था आपको तो यह इस प्रकार से चार चीज़ें हम लोगों ने वहाँ पर देखा था यह कि से सम्मंधित है अब सारी चिंतन डाइवर्जेंट थिंकिंग से सम्मंधित है इसके बाद व्यक्ति तुम्म बिज्यान जो सुरिजनात्मक्ता होता है creativity जो होता है creativity से संबंढ़त है थे सिख्चा सह सकते सिख्षा के अलावं बहुं सब्सक्रान से ऐसे पर उहां कुड़ से और लाते हैं creativity के मात्तिम जैसे के आप मांहीं श्लाइड बगर बनाता हूं जितने में मैं श्लाइड बनाता हूं बहुत सरे PPT बगर मैं तयार करता हूं तो कहीं ने कहीं वहाँ पर कुछ ने कुछ श्री जन्वाद मतलब वही चीज़ बोला जारा है करेटिविटी के बारे में बात किया जारा है हूं मैं बच्चें शीक्षा केंद्रित होती है च्या शिक्षा जो है, शिक्षा के अंदरिस होती है, यह बोले जा रहा है, यह भी नहीं होता है, शिक्षा बाल के अंदरिस होता है, यह सही है, अगर जो creative अगर कहीं पर teaching कह सकते हो, या फिर जो creative thinking है, वहाँ पर हम देखते हैं कि जो सिक्षा है, वो बाल के अंदरिस होता है बाल केंदरित मतलब कि child centered होता है, बच्चों को जिस प्रकार से, बच्चों को जो thinking process है, बच्चों को जो creativity है, आप जिस तरीके से बढ़ा सकते हैं, उसको उसी तरीके से उसको सिखाना चीए, मतलब ऐसा नहीं होना चीए कि जो education के लिए जहां पमांच लेकि school है, school भी एक ऐसा होना चीए, या फिर जो सिख्चाक जो केंदर है वो ऐसा होना चीए, child centered होना चीए, बच्चों के अनुरूप चीजों को वहाँ पर ढाला जाना चीए, बच्चों को जिस तरीके से वहाँ पर सिखाना चीए, उस तरीके सो उनको सिखाना चीए, अगर उनको जिस तरीके सीख सकते हैं वहाँ पर उस तरीके से सिख्छा का केंद्र होना चीए थिक है तो वहीं चीज बोला जा रहा है तो यहाँ पर एंसर क्या हो जाए का सी इसका आंसर रहेगा अगला कोशन देखो निम लिखित में स्रिजन सिल्टा का प्रमुक्तत्व क्या नहीं है मतलब क्रियेटिविटी का क्या प्रमुक्तत्व नहीं है मौलिक्ता दिया है, अनुसासन दिया है, धारा प्रवाहिता दिया है, लाचीला पन दिया है हम लोगों ने देखा था, क्या क्या था बहाँ पर, प्रवाहिता था, प्रवाहिता ये मतलब कि धारा प्रवाहिता ऐसे, प्रवाह था, ये फिर धारा प्रवाह, फ्लोएंसी था ना, फ्लोएंसी मतलब कि यहाँ पर धारा प्रवाह ये भी है, लचीला पन था, फ्लेक्सिब किसी भी चीज़ के बारे में divergent thinking कर सकते हैं उसमें अपना creativity दिखा सकते हैं ठीक है लेकिन creativity में मौ लिक्ता होना चीए मतलब कि originality होना चीए वास्ता में अब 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 सा solution निकल पाएगा कि नी निकल पाएगा ये भी होना चीए ऐसा नहीं कि आप एकदम हवे में तीर मारना ऐसा नहीं होना चीए धारा प्रवाह होना चीए मतलब कि fluency उसमें होना चीए लचीलापन होना चीए मतलब कि flexible होना चीए flexibility उसमें होना चीए इसके बाद देखो यहाँ पर निम लिखित में से क्या बच्चों के स्रीजिनात्मक्ता के विकास में सहायक नहीं है मतलब कि बच्चों के क्रेटिविटी के विकास में क्या सीच सहायक नहीं होता है इसको हमको बताना है खेल सहायक होता है भासर सहायक होता है कि नहीं होता है देखेंगे आगे कहानी लेखन सिहाक होता है कि नहीं होता है आगे देखेंगे निर्मार सम्बंधित प्रक्रियाएं सहाक होती ही कि नहीं देखो इसमें से खेल भी सहाक है कहानी लेखन भी सहाइक है, निर्माड समबंधी, मतलब हम वहाँ पर कुछ चीज़ें बना रहे हैं, कुछ निर्माड कर रहे हैं, वह भी इसमें सहाइक होती है, लेकिन यहाँ पर भासर जो होता है, भासर देना को हम यहाँ पर answer लेंगे, क्योंकि भासर देना creativity thinking का कोई ऐसा कोई vicious part हम को देखने हो, नहीं मिलता है, क्योंकि आप यह कह सकते हो कि मान कर चलो, कोई एक मंत्री है, कोई यह मंत्री जिसको भासर देना बहुत अच्छे तरीके साथ है, लेकिन जरूरी नहीं कि उसको जो thinking हो creative हो, creativity thinking होना, मतलब उसमें ऐसा जरूरी नहीं कि उसका क्या हो thinking creativity हो, मतलब creative हो, भासर अच्छे से दे सकता है, लेकिन यह जरूरी नहीं कि उसको thinking हो, divergent thinking हो, बहुत अच्छे तरीके सोचे, किसी problem को solution निकाले, ऐसा जरूरी नहीं हो, ठेक है, तो वही चीज़ बोला जा रहा है, कि यहाँ पर भासर जरूरी नहीं है, इसमें हो, तो जो creativity creativity के विकास में सहाक नहीं होता है, भासर, बाकि यहाँ पर खेल, कि मादम से creativity बढ़ता है, कहानली लेखन से creativity बढ़ता है, निर्मार संबंधिक जो प्रक्रिया है, उसका मादम से घ्या होता है, creativity बढ़ता है, देखो, सीखने का वह मॉडल, सीखने का वह मॉडल, जो क्रिएटिविटी को यहाँ पर बढ़ाता है कौन सा मॉडल है है एक कोशन आपको कि यहां पर इसका अंसर आपको बताने हैं हर एक कोशन का यहां पड़ दे जाये तो आपको पढ़ने में मज़़े नहीं आएगा तो इसको आप लोग बताएगा इसको देखो निम्ण में कौन स्रव यद्रिस सामागरी का उद्य से नहीं है मतलब भी अडियो विज्वल जो आपन देखते हैं मतलब कि देख करके भी सुन करके भी जिसके माध्यम से हम सीखते हैं उसके बारे में बात के जा रहे हैं तो उसका उद्य से क्या नहीं है जैसे यहाँ पर आप वीडियो देख रहे हैं, देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं, देखना और सुनने यहाँ पर दोनों हो रहे हैं, उसके माध्यम से आप यहाँ पर सीख रहे हैं, तो इसका उद्देश से क्या नहीं है, सिख्छड को प्रभावसाली बनाना तो है, इस उत्पन्न करना, यह इसका उत्पन्न करना यह इसका उत्पन्न करना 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 इसका और रूची बना दिया जा, नहीं है, रूची कर बनाना, इसका मुख्षय उद्दे से है, चलिए, अगला कॉशन देखे, यदि आपकी कप्छा में, यदि आपकी कप्छा का कोई विध्यार थी, विध्यालाय में होने वाले हर एक गति विधी के विशाय में जानने को सुख है, पार्टिसिपेट करने के लिए उत्सुख है, तो उसके बारे में आप क्या सोचेंगे, आपके दिमाग में क्या खेलायाएगा, कि वह बच्चा, वह पिछला विध्यार थी है, क्या आप ऐसा सोचेंगे, उसका पढ़ाई में मन नहीं लगता, क्या ऐसा सोचेंग लेकिन वहाँ पर हर एक गतिविधी में भाग लेने के लिए उत्सुख रहेगा, उसका क्या करेगा, उसका थोड़ा क्रेटिव थिंकिंग उसके माइंड बे रहेगा, देखो अगला यहाँ पर कुछन देखो, वह योग्यता जिसके द्वारा नय संबंधों का ज्यान होता है, इसकी उत्पत्ती में चिंतन के परंपरागत प्रतिमानों से हट कर अपसारी असाधरण विचार उत्पन्न होते हैं, मतलब यहाँ पर देखो, असाधरण विचार इसी को आपको ध्यान देना है, असाधरण विचार उत्पन्न होते हैं, इसमें असाधरण विचार उत् आजा रहा है अगला देखो रचनावादी दृष्टिकोड रचनावादी दृष्टिकोड के अनुसार इनमें से कौन सा ग्यान निर्माड के लिए महत्वपुड है अनुकूलन सूझ विद्यार्थी का पूर्वग्यान या रटकर याद करना इसका सही अंसर है सही का पूर्वग्यान किस फ्रकार्ट से हैं बच्चों का делает अगर हम कुछ स्कूर्व चिजो को परफआम करना है तो यहां पर धियार्थी के पूर्वग्यान है previous learn knowledge वो वहाँ पर सही अंसर है स्रीजनात्म को कम रूची हो सकते है वह मतलब की OVERMusic्券 क्रीटिव इस में कम रूची हो सकता है सामाजिक मुल्यों में सौंधार विस्यक मुल्यों में धार्मिक मुल्यों में उप्यूप्त सभी में, बताओ, क्या होगे इसका आंसर, अब देखो इसका जो एंसर है ना आप चाहो तो उप्यूप्त सभी भी ले सकते हो लेकिन इसका जो एंसर हो लिया गए धार्मिक मुल्यों में, जो स्रिजनात्मक था, स्रीजनात्मक जो बालक होता है मतलब creative जो student होता है उनको धार्मिक मुल्यों में कम रूची हो सकता है बहुत सारे बच्चे हमको ऐसे भी देखने के मिलता है जो कि जिसका जो thought process होता है वो थोड़ा scientific type कराता है scientific nature को सौंच रखते हैं मतलब कि उन scientific चीज़ों में ज्यादा वो लोग ध्यान देते हैं तो उनका हो सकता है कि जो धार्मिक मुल्य की जो भी चीज़े हैं भक्ति भान ये सब चीज़ों में उनका थोड़ा विस्वास कम रहे है ठीक है तो यहां पर उनका रूची थोड़ा कम हो जाता है बहुत सारे हमको ऐसे student देखना मिलता है जिनमें ऐसा होता है लेकिन वो creative होता है लेकिन उनको समाजिक मुल्य में interest रहेगा समाज में कर कुछ creative मतलब कुछ चीज़ें हो रही है तो वहाँ पर participate करना भाग लेना वो रहेगा सौंदर रिवी से जो भी चीज़ें है उसमें interest हो सकता है देखो अगला यहां पर question क्या पूर है निम्ली खित में से किस प्रश्ण के द्वारा स्रीजनात्मक चिंतन को सरवधिक अच्छे ढंग से अनुमानित किया जा सकता है अब हमको creative thinking को अनुमानित कि पता लगाना है किसी बच्चे में creative thinking के बारे में हमको पता लगाना है तो किस तरीके से हम वहां पर प्रश्ण करेंगे हमको पता चलेगी कौन बच्चे किस प्रकार सोंचता है कि इसे कौन बता सकता है अब हमको किसी बच्चे से question करना है मतलब कि क्लास्रूम में हम खड़े हुए हैं अब हम पूछना है किसी question का हमको solution ढूणना है फिर किसी problem का हमको solution वहां पर ढूणना है तो हम बच्चों से अलग-अलग तरीके से question करेंगे जैसे कि हम यह कर सकता है इसे कौन बता सकता है मतलब कि यह question का answer कौन बता सकता है हम ऐसा question करेंगे, सहीं उत्तर बताएं, बच्चों को हम बोलेंगे इसका सहीं उत्तर बताईए, क्या आप इसका उत्तर बता सकते हैं, हम ऐसा भी बच्चों कह सकते हैं, और और क्या कह सकते हैं, इसे कितने अलग अलग तरीकें से हल किया जा सकता है, तो अगर हम बच्चों से तो यह ज्यादा उप्यूकते रहेगा तो यह हम क्या कर सकता है जो स्रीजनात्मक्षिंधन होता है जो प्रेटी जो क्रेटीव थिंकंग होता है उसको सर्वधिक अच्छे ढंग से अनुमानित इसके माद्यम से कर सकते हैं श्रीजिनात्मक्ता की अभिव्यक्ति किस रूप में किया जा सकता है नाटिकी, खेल दवारा, रहेसे भारा उपयोग सभी दवारा इसका सही अंसर क्या रहएगा, मतलब क्रिटिव झो खेल रहेगा उसके माध्यम से किया जा सकता है किसी बालाक में आप creativity का पता लगाना है creativity के अभिवक्ति का स्वरूप आपको पता करना है तो आप कैसे कर सकते हैं उससे क्या question करेंगे या फिर क्या कर सकते हैं तो वहाँ पर जो creative खेल रहा है जैसे कि वहाँ पर दो बच्चियों का वहाँ पर आपको image दिख कि रशनात्मक मतलब है creativity मतलब creative विद्यार्थी वह है creative विद्यार्थी creative student कौन होता है बहुत बुद्धिमान होता है क्या नहीं ऐसा नहीं कह सकते बुद्धिमान होना जरूरी नहीं है creative होना जरूरी है ठीक है creative जो विद्यार्थी होता है उसका बुद्धिमान होना जरूर समध्धान में अच्छा होता है इसका सही अंसर यही रहेगा ठीक है 500 चिंतन और समस्य समध्धान में अच्छा होता है उसी को हम कह सकते हैं कि कि देखो इसके बाद क्या वाल जा रहा है स्रिजन सिल्था के पोर्षाड के लिए अध्यापक को निम्ण में से किस विधी का सहायता लेनी चाहिए स्रिजन सिल्था के पोर्षाड के लिए अध्यापक को ब्रेंस्टामिंग विधी का सहायता लेना ज्यादा अच्छा माना जाता है विचार मन्थन विधी एक मतलब बच्चों को यह बोला जाए कि इसमें विचार के लिए कितने तरीके से इसका हल हम निकाल सकते हैं इस प्रक में सबसे इच्छा में था ब्रेंश्टोमिंग भी दिता तो उसी को उसका एंसर ब्रेंश्टोमिंग लिए गया है इसको देखे आउट अब दबॉक्स चिंतन किसे समब्दित था हम लोग उन देखा है कि से अब सारी चिंतन डाइवर्जीन ठिंकिंग ठीक आउट अउट ज्यानिकनिस को कहा था कि स्रीजिनात्मक्ता मौलिक परिणामों को अभिवेक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है तो किस ने कहा था क्रो एंड क्रो ने कहा था परिभासा मैंने आपको समझाया था ठीक है जाकर कि देखेगा प्रो एंड क्रो ने कहा था स्रीजिनात्मक्ता की पहचान होती है किस से होती है चित्रफला से संगीत से नविन परिणाम से पुराने व्योहार से नविन परिणाम से क्या होता है क्रेटिविटी की पहचान हम कर सकते हैं नविन परिणाम महाँ पर देखे भी है हम लोग स्टाइटिंग में आपको मैं रखे उन्हे परंपरावं से हैं नह रखने रखने उनको को सही सिख्छा प्रदानकरें इसका सही अंसर क्या है उन्मुक्त बातविरण रखना है डर्फिक तो बनाना चाहिए बच्चों को वहाँ पर डिफेंट तरीके सोचने का मौका दिया जाना चाहिए तो यहीं इसका हमारा सही अंसर है कि चलो अगला दो कुशन और बचा हुआ है कि आर्क्रमेडीज ठीक एक मनव ज्यानिक यहाँ पर हम एक सिंटिस्ट है यह अर्क्रमेडीज ने अपने समस्या का हल तब पाया जब हाँ अपने इस नांट अधम में था यह क्रेटिविटी की प्रक्रिया के किस स्वपान के अंतर गताता है हुम लोगोंने क्रेटिविटी के अलग-अलग क्या देखा था कि अलग-अलग इस्टेज़ के बारे बात किया था इनक्यूबेशन था इलूमिनेशन था सब्सक्राइब इस प्रकार से था यह चार इस सब्सक्राइब नहाँ तो यह और इसका फॉल्सक्राइब सकता है इसका solution तो यह मतलब किसी भी problem को solution उसको नहाते हुए इस प्रकार से अराम से बठा हुआ है तब उसको वहाँ पर दिमाग में आता है क्लिक करता है तो वह कौन से कि रचनात्मक्ता कहा जाता है रचनात्मक्ता मतलब कि creativity कहा जाता है तो इस प्रकार से यह हुआ हमारा complete के टेस्ट सरी आप लोग देख लिएगा application में जा करके और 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 कोई भी जान करिए अगर चाहिए रहेगा तो यहां पर वाट्सप में में मेसेज करें यहां पर आपक question कहा है चले फिल हाल वो question को देखेंगे बाद में यह question था क्या कि अग्वर्तमान समय में सिख्षा का सबसे उपयुक्त उपागम कौन सा है श्री जनवादी उपागम चेक है रिटीव जो उपागम है उसके बारेम बात किया है तो इसका असर क्या रहेगा अगले क्लास में जो भी और हमारा टॉपिक है उसको कवर करेंगे धन्यवाद